खबर गाउं की हो या किसान की, महिला की हो या सफल इनसान की, हर अच्छी खबर दिखाएगा ग्रामी न्यूज ग्रामी न्यूज यूजीव पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं नमस्कार मैं हूँ पारो लियादव और आप देख रहे हैं ग्रामी न्यूज में आज का इतिहास चलि दोस्तों जानते हैं 6 मार्स रुडे देशवर दुनिया के इतिहास के बारे में साल 1961 में आज जी के दिन भारत का पहले वित्य डेली समाचार पत्र ये वाल स्टीट जनरल के बाद दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा पढ़ा जाने वाला अंग्रेजी भाषा का वेवसाइक अकभार है जिसको पढ़ने वालों की संख्या आठ लाग से भी ज़्यादा है साल 1979 में आज जी के दिन मशूर वग्यानिक दिमित्री मैंडलीफ ने पहला periodic table Russian Chemical Society के सामने पेश किया था periodic table में धर्टी पर पाए जाने वाले elements यानी तत्वों को उनके गुणों के हिसाब से जगा दी जाती है periodic table को chemistry की अधारशिला माना जाता है कॉलंबिय के मशूर उपन्यासकार और short stories लिखने वाले लेखत गैब्रेल ग्राश्या मार्केज का जन्म आजी के दिन 1927 में हुआ था मार्केज नहीं magic realism की नीव रखी थी जिसमें हकीकत की बातों को fantasy के साथ मिला कर पेश किया जाता है 100 years of solitude और love in the time of cholera उनके मशूर उपन्यास है इटैलियन मूर्थिकार painter और architect Michael Anzolo का जन्म आजी के दिन साल 1475 में हुआ था उन्हें उनके जीवनकाल के दुरान सबसे महां जीवित कलाकार माना जाता था माइकल Anzolo पहले पश्चिमिक अलाकार थे जिनकी जीवनी उनके जीवनकाल में ही प्रकाशित हुई साल 1964 में आजी के दिन boxing champion Cassius Clay ने अपना नाम इसलाम धर्म के नुसार बदल कर मुहमद अली रख लिया था मुहमद अली को दुनिया के सबसे मशूर और सबसे सफल बॉक्सर्स में गिना जाता है अपने करियर में 61 में से 56 मुकाबलों में मुहमद अली ने जीथ हांसिल की है साल 1967 में मुहमद अली ने वियतनाम यूद में लड़ने और अमेरिकी सेना में शामिल होने से इंकार कर दिया था जिसके करण उन्हें गिरफतार कर लिया का और साथ ही उनकी boxing पर भी बैन लगा दिया गया था और इसी के चलते वो 4 साल तक boxing से दूर रहे थे आज के तियास में फिलहाल के लिए बस इतना ही आप देखते रहे ग्रामी न्यूस नमस्कार